कोरोना काल में लॉकडाउन के दौरान अपना फर्ज निभाते हुए ड्राइवर ने गवाई जान पंजाब के मुख्य मंत्री ने किया सम्मान में ये बड़ा एलान नमस्कार ट्रांस्पोर्ट टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ असलम पुरैशी आप देख रहे हैं ब्रेकिंग न्यूज दोस्तो साल दो हजार बीस कोरोना काल का वैसमय जब लॉकडाउन अपने चरम पर था किसी को भी कहीं आने जाने की आग्यान नहीं थी ऐसे में नांदेड में श्री हुजूर साहिब में लगबग पंजाब के सैकडो श्रधालू फस गए जिनके पास कहीं जाने का कोई साधन और कोई जर्या नहीं था ऐसे में पंजाब के ततकालीन मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग ने पहल की और लगबग 85 बसे नांदेड में हुजूर साहिब में फसे श्रधालू को निकालने और पंजाब वापिस लाने के लिए भेजी गई लगबग 200 से 200 ड्राइवरों को अपील की गई वो आगे आएं और इस नेक काम में हाथ बटाएं सभी ड्राइवर अपना फर्ज समझते हुए आगे भी आए बेजी जग बिना किसी आना कानी के उन्होंने अपना फर्ज निभाया ऐसे में बठिंडा के रहने वाले मंजीत सिंग जो की एक बस ड्राइवर थे उनकी इस सफर के दौरान वापसी करते समय हार्ट अटेक से मृत्य हो गई जिसको उस समय की सत्ताधारी सरकार ने सिर्फ 10 लाख रुपए का मुआवजा दे कर डाल दिया लेकिन इसका विरोध उठा उस समय आम आदमी पार्टी के नेता भगवंत मान ने इस मुद्दे को उठाया था उन्होंने कहा था कि ड्राइवर को भी कोरोना वारियर मानते हुए 50 लाख रुपए तक का मुआवजा मृत्तक के परिवार को मिलना चाही और अब जब वो जो की एक सराहनिय कदम है दोस्तों आप इस तरह की घोशना के बाद क्या समझते हैं कमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर बताईएगा ये थी आज की ब्रेकिंग न्यूज देखते रहे ये ट्रांस्पोर्ट टीवी ओ गड़ी जौन दी ये शलांगा मारे दी ओ बंटी ये डीजल ये इंजन ओयल का से आए बाई ट्रांस्पोर्ट टीवी देखने से पर मैं तो रोज दो गंटे ट्रांस्पोर्ट टीवी देखता हूं मुझे तो कोई गिफ्टर निमिला बाई मैं समझ गया तू ट्रांस्पोर्ट मॉल एप पर जहां पर ट्रांस्पोर्ट टीवी देखने से मिलता है फ्री डीजल और मिलता है इंजन ओयल अरे वाह मैं भी डाउनलोड करता हूं ट्रांस्पोर्ट मॉल एप और इसी में देखूंगा ट्रांस्पोर्ट टीवी यानि खबरे भी और इनाम ट्रांस्पोर्ट टीवी देखना मतलब जानकारी भी लावकारी भी